Flipkart smart fulfilment orders को बल्क में प्रोसेस करने के लिए सबसे पहले HappySellers.in पर जाइए और सॉफ्टवेयर को डाउनलोड और इंस्टॉल कीजिए। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद उसे ओपन कीजिए और लॉगिन स्क्रीन पर अपने Happy Sellers account से Login कीजिए। अगर आप Flipkart में लॉग्ड इन होंगे तो आपको ईमेल यहाँ दिखेगा। Flipkart पे Login करने के लिए login into Flipkart button पर क्लिक करें। उसके बाद जिस पिन कोड के ऑर्डर्स को आपको प्रोसेस करना है, उस पिन कोड को यहाँ से सिलेक्ट करें। Start here पर क्लिक करें। सॉफ्टवेयर आपके अकाउंट से अवेलेबल picklist फेच करेगा। आपको जो picklist प्रोसेस करनी है, उसको सिलेक्ट करें। प्रोसेस सिलेक्ट बटन पे क्लिक करें। जब एक बार सब ऑर्डर्स प्रोसेस हो जाए, फिर ओपन ऑर्डर्स फोल्डर बटन पर क्लिक करें। यहाँ आपकी सारी picklist फोल्डर में प्रोसेस्ड दिखेंगी। फिर आप ऑर्डर्स बाय एसकेयू फोल्डर में जाइए। अगर आपके पास बारकोड प्रिंटर है तो आप कंबाइंड शिपिंग लेबल्स को प्रिंट कर सकते हैं। और अगर आपके पास A4 प्रिंटर है तो आप कंबाइंड ऑर्डर्स प्रिंट कर सकते हैं। अगर आपको duplicate ऑर्डर्स मिले फोल्डर में तो इस बटन पे क्लिक करें। आप आज की डेट में प्रोसेस की हुई सारी picklist को कंबाइन करके एक बैच बना सकते हैं। इससे आपको एक एक picklist को प्रिंट करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी। बैच बनाने के लिए इस बटन पे क्लिक करें। धन्यवाद।